Hello friends, welcome to MRK Mechanical. देखिए इस वीडियो में IOCL के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे, जो एक्सपेक्टेड क्वेश्चन देखेंगे इस वीडियो में, ठीक है, जो आने वाले हैं। और ये वीडियो इंपॉर्टेंट रहेगा IOCL के लिए और जो भी एग्जामिनेशन आने वाले हैं, ठीक है, उनके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा क्योंकि एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है ये, ठीक है। और ये वीडियो नंबर टू है, पहला वीडियो मैंने आपको करा दिया है, तो उसकी जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहाँ से देख लेना, ठीक है। उसकी PDF भी आपको मिल जाएगी मेरे Telegram ग्रुप पर, तो उसकी भी लिंक आपको दे रखी है, ठीक है, तो ज्वाइन कर लेना, वहाँ से आपको PDF भी मिल जाएगी। चलिए शुरू करते हैं, पहला क्वेश्चन देखेंगे। तो ये फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, which of the which type of upsetting is shown X in figure. X आपको दर्शा रहा है यहाँ पे, ठीक है, वो पूछ रहा है कि एक्स क्या है, ठीक है, अपसेटिंग कौन सी टाइप की है। तो भाई इसका आंसर कौन दे सकता है, बताएगा कोई? तो ये हो जाएगा भाई आ, क्या हो जाएगा, जंपिंग, ठीक है। कल ही मैंने पहली वीडियो में आपको बताया था कि जंपिंग क्या होती है, अच्छी तरीके से बताया था डिटेल में, ठीक है। तो यहाँ पे क्लियर हुआ होगा, ठीक है। तीसरा सी आंसर हो जाएगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर टू देखेंगे। देखिए मैं आपको एक बात बता दे रहा हूँ, यहाँ पे वो क्वेश्चन हमने कल जैसे कर लिए हैं तो उसको डिटेल में मैंने कल ही बता दिया था, ठीक है। तो यहाँ पे हम डिटेल में ज़्यादा नहीं करेंगे क्योंकि आपको पहला वीडियो देखना, वहाँ पे आपको अपसेटिंग और जंपिंग सब क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टू देखिए, the instrument use measuring high temperature in the furnace is. तो कौन सा इंस्ट्रूमेंट होता है, कौन सा उपकरण होता है जो हाई फर्नेस मतलब हाई टेम्परेचर के लिए मेजरमेंट के लिए यूज़ किया जाता है? तो बताइए, थर्मोमीटर होता है या बैरोमीटर होता है या कैलोरीमीटर होता है या पायरोमीटर होता है? तो आप सब जानते हो कि पायरोमीटर जो होता है वो हाई टेम्परेचर मेजरमेंट के लिए यूज़ होता है। जैसे सन होता है ना, सन, ठीक है, सन से जो रे रेज आती है ना, किरणें आती हैं, तो उनको भी मेजरमेंट कर लेता है पायरोमीटर। और भट्टी होती है, ठीक है, भट्टी, उसको बोलते हैं फर्नेस, तो उसका भी टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होता है, बारह सौ तेरह सौ डिग्री सेल्सियस, उससे भी ज़्यादा कहीं ज़्यादा हो सकता है, तो उसको पायरोमीटर से ही चेक किया जाता है कि कितना टेम्परेचर इसका है, ठीक है। तो चलिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए, ये मेट्रोलॉजी से संबंधित है, ठीक है, मटेरियल साइंस से। तो lower critical lower critical temperature of high carbon steel with hardening is. तो लोअर क्रिटिकल टेम्परेचर जो होता है हाई कार्बन स्टील के लिए वो कितना हो सकता है, बताइए। आंसर आप कमेंट बॉक्स में देंगे तो बढ़िया रहेगा आपके लिए, क्योंकि आपको ये पता होगा कि आप सही आंसर दे पा रहे हैं, ठीक है। मैं आपको इतना बता दे रहा हूँ। वो हिंदी इंग्लिश से कोई मतलब नहीं है, ये मत सोचा करो कि सर हिंदी में करवाइए इंग्लिश में करवाइए, अरे मैं बता तो रहा हूँ, हिंदी में भी तो बता रहा हूँ, मैं हिंदी में बोल ही रहा हूँ, ठीक है। तो देखिए लोअर क्रिटिकल टेम्परेचर होता है वो आ, कार्बन के लिए, वो हाई कार्बन स्टील के लिए वो होता है सात सौ तेईस डिग्री सेल्सियस, ठीक है, सी आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। तो क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, यहाँ पे कह रहा है मैलेट is made of. तो मैलेट होता है भाई वो एक हैमर का ही टाइप होता है, ठीक है, और किसका होता है, हार्ड वुडन का। आप सब जानते हो हार्ड वुडन, जिन्होंने आईटीआई कराया है, ठीक है, उन्होंने पता होगा। तो ये आपको फिगर दे रखा है, ये मैलेट होता है, इसको मैलेट बोलते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे अब। तो देखिए मैंने देखो आपके लिए तीसरा सेट तैयार करके रखा है, ठीक है, एक्सपेक्टेड क्वेश्चन तीसरा सेट तैयार करके रखा है। तो आपको क्या करना है, वीडियो को लाइक कर देना है जरूर। देखो लाइक नहीं करोगे तो बनाने का वीडियो को कोई मतलब नहीं है, मैं आपको क्लियर बता दे रहा हूँ, ठीक है। टाइम यहाँ पे वेस्ट हो रहा है मेरा, और आपको मैं वीडियो बना रहा हूँ, एक्सपेक्टेड क्वेश्चन बना रहा हूँ, तो आपको वीडियो को लाइक करना चाहिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, जो भी आईटीआई के स्टूडेंट है, जो भी मैकेनिकल के स्टूडेंट है, ठीक है। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, ये कह रहा है which which among the following tool used for flattening the metal around punched hole. तो ये कह रहा है कि टूल यूज होता है फ्लैटिंग के लिए, ठीक है, फ्लैटिंग के लिए, और मेटल अराउंड पंच्ड होल, तो जहाँ पे मेटल होता है ना, पंच किया जाता है, ठीक है। तो जैसे मैं आपको समझा दे रहा हूँ, जैसे आपको मान लो ये होल है, ठीक है, यहाँ पे आपको मेटल लगाना है, जैसे मान लो कवर्ड करना है इस तरीके से, तो यहाँ पे ये बॉल पेन का यूज़ करते हैं यहाँ पे, ठीक है, इसको यहाँ पे किनारे पे फंसाने के लिए, लगाने के लिए अच्छी तरीके से, ठीक है, आप जानते हो, समझदार हो, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है भाई, यहाँ पे कौन सा हैमर यूज़ होगा, वो होगा आ, क्या होगा, बॉल पेन, तो हाँ बॉल पेन हैमर, ठीक है, बॉल पेन हैमर हो जाएगा, ए आंसर हो जाएगा, ठीक है, क्लियर होगा। चलिए, और बॉल पेन हैमर आपको दिख रहा है, ये बॉल पेन है, ठीक है, ये वाली। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, a soldering bit consist of a piece of dot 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 fastened an iron rod with a wooden handle. तो देखो आपको कह रहा है कि सोल्डरिंग बिट होती है ना, सोल्डरिंग बिट, जैसे आपको देखो आप हिंदी में भी जानते हो आयरन बोलते हैं इंग्लिश में, और अकाइया बोलते हैं जो भी मतलब वो लोग हैं, ठीक है। तो सोल्डरिंग की जो टिप होती है ना ऐसे करके, ठीक है, तो सोल्डरिंग की जो टिप होती है ना, मान लो ये आपका आयरन है, ठीक है, ये केबल जा रही है ऐसे करके, तो आयरन है, यहाँ पे जो टिप है ना, ये वाली जो टिप टिप की बात कर रहा है वो किसकी बनी होती है, ठीक है, जो आयरन होता है आपका, ठीक है। तो यहाँ पे जो टिप बनी होती है वही किसकी बनी होती है, कोई आंसर बता सकता है इसका, बताइए। तो कॉपर की बनी होती है, ठीक है, कॉपर की बनी होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। और मैं आपको बता दूं कि कॉपर की क्यों बनी होती है, ये भी और इंपॉर्टेंट बात बन जाती है, क्योंकि इसकी जो थर्मल कंडक्टिविटी होती है वो ज़्यादा होती है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बन जाता है। देखिए, in a rivet joint the minimum distance from rivet hole centre to the nearest edge of the plate called. तो देखिए आपको एक कोई भी रिवेट रिवेट का वो दे रखा है, ठीक है, मैं आपको थोड़ा सा समझा दे रहा हूँ ऐसे करके। ये रिवेट लगी है मान लो, तो ये कह रहा है कि किनारे से इसके सेंटर से डिस्टेंस की दूरी होती है वो सबसे ज़्यादा मिनिमम डिस्टेंस को क्या बोलते हैं, ठीक है, समझ में आया। वो कह रहा है minimum distance from rivet hole centre to the nearest edge, जो नियर की जो एज है ना, किनारा है, उस उसको क्या बोलते हैं, तो उसको बोलते हैं भाई मार्जिन, ठीक है, M A R G I N, important है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। ये ये question very very most important, ठीक है, इसको मैं पहले इंपॉर्टेंट बता दे रहा हूँ भाई, इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि सबसे ज़्यादा पूछा जाता है। देखिए, if D the diameter of rivet D, diameter rivet का जो डायमीटर है वो डी है, एंड टी उसकी थिकनेस है, मोटाई है, ठीक है, of the plate M M in riveted joint Unwin rules is, ठीक है, तो Unwin rules U N W I N ऐसे करके होता है अनविन फार्मूला, ठीक है। तो यहाँ पे एक फार्मूला होता है डी बराबर सिक्स रूट टी, तो सी हो जाएगा डी बराबर सिक्स रूट टी। तो यहाँ पे देखो आपकी जैसे ये रिवेट है, ठीक है, रिवेट लगी है जो भी है, रिवेट की आपको टी दे रखा है, जैसे मान लो छत्तीस दे रखा है, थर्टी सिक्स, ठीक है, और आपको दे रखा है मान लो टी दे रखा है, और डायमीटर आपको पूछे, कि डायमीटर बताओ भाई रिवेट का, तो कैसे करोगे, तो डी बराबर आपको सिक्स इंटू अंडर रूट में कितना रखोगे, थर्टी सिक्स, तो कितना हो जाएगा डायमीटर, थर्टी सिक्स का कितना हो जाएगा, सिक्स इंटू सिक्स हो जाएगा ना, तो ये कितना आ जाएगा छत्तीस, ठीक है, थर्टी सिक्स आंसर आ जाएगा। इस तरीके से न्यूमेरिकल भी पूछे जाते हैं, आप समझदार हो, जान गए होगे, ठीक है, तो सी आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए, malleability is the property of metal metals which help to manufacturing. तो मेलेबिलिटी होती है तो कुठ्यता बोलते हैं I think, ठीक है, हिंदी में, हिंदी में मैं आपको समझा दे रहा हूँ मेलेबिलिटी क्या होती है। तो वो क्या करते हैं कि हैमर, जैसे मान लो ये आपका ब्लॉक है इतना बड़ा, ठीक है, इसको हैमर से आपको क्या करना है, स्ट्राइक करना है, ठीक है, मैं बना दे रहा हूँ थोड़ा सा। हैमर से आपने स्ट्राइक किया, इसमें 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 ब्लॉक में आपको मार, मारना है, ठीक है, स्ट्राइक करना है। तो ये हैमर, ये ब्लॉक है ना, ये चौक चौकोर है, इसको थिन सीट में परिवर्तन हो जाएगा, ये ऐसे करके बन जाएगा, ठीक है, थिन सीट में। तो it means क्या होगा, ये थिन सीट में परिवर्तन हो जाएगा, ठीक है। मेलेबिलिटी का मतलब क्या होता है, कोई भी ऐसी प्रॉपर्टी जो हथौड़े से मारा जाता है और वो थिन सीट में, पतली सीट में परिवर्तन हो जाए तो उसको मेलेबिलिटी बोलते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ क्लियर हो होगी होगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। यहाँ देखिए भाई क्वेश्चन देखिए, the function of flux during soldering is. तो फ्लक्स क्या होता है मैं आपको पहले बता दे रहा हूँ, बता दे रहा हूँ। देखो फ्लक्स क्या होता है, जैसे आपका कोई भी इलेक्ट्रोड है, ठीक है, इलेक्ट्रोड है, ये इलेक्ट्रोड क्या होता है, अभी वेल्डिंग जो करते हैं ना उसको इलेक्ट्रोड बोलते हैं, ठीक है। इलेक्ट्रोड के ऊपर वायर, अंदर तो वायर होता है, तो उसके ऊपर क्या चढ़ाते हैं, उसके ऊपर कुछ लेप चढ़ाते हैं ना, देखा होगा लेप चढ़ाते हैं वो, ठीक है, उसको ही हम फ्लक्स बोलते हैं, ठीक है, ये फ्लक्स बोलते हैं। इस फ्लक्स का यूज़ क्या होता है यहाँ पे, वो कह रहा है, तो यहाँ पे देखिए वो कह रहा है कि इसका आंसर हो जाएगा डी, ठीक है, to remove oxide from the soldering surface. तो इसको मैं क्लियर समझा दे रहा हूँ थोड़ा। जैसे आपको कहीं भी वेल्डिंग करनी है, जैसे मान लो कि ये वेल्डिंग जॉइंट है, ठीक है, यहाँ पे आपको वेल्डिंग करनी है, इस जगह पे, इस जगह पे वेल्डिंग करनी है, तो आपको क्या करना होगा, ऐसे करके आप इलेक्ट्रोड लगाओगे तो इलेक्ट्रोड के ऊपर क्या होगा, फ्लक्स होगा, ठीक है, देखा होगा। तो यहाँ पे फ्लक्स होगा तो वो क्या करता है, टू रिमूव द ऑक्साइड. जैसे अब अब ऑक्साइड क्या होते हैं, देखो वायुमंडल में बहुत सारी गैसेज होती हैं, ठीक है, तो वो अलग अलग गैसें होती हैं, तो इनको क्या करेगा, इस वेल्डिंग को नुकसान पहुंचाएगा। तो इस इस नुक जो इसको क्या करेगा कि इसको ऑक्साइड से बचाएगा ये, ठीक है, ये फ्लक्स, ठीक है, क्लियर हुआ। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। तो यहाँ क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखिए, best conductor for heat electricity is. तो आपने देखा होगा भाई दुकान पे जाते हो आप, शॉप पे कहीं भी कहते हो सर आप अंकल हमें वो दे दो, वायर दे दो, तो वो किस किसका दे देते हैं, एल्यूमिनियम का दे देते हैं या मतलब कुछ बेकार सा दे देते हैं, ठीक है, तो देखा नहीं होगा, वायर दे देते हैं। तो आप कहते हो सर कॉपर का दो, ठीक है, कॉपर का दो, कॉपर का, आप दुकान वाले से कहते हो कि कॉपर का दीजिए, तो क्योंकि कॉपर का किस लिए दीजिए कि कॉपर का इंपॉर्टेंट होता है, इसलिए कि कॉपर की जो इलेक्ट्रिसिटी होती है ना, बेस्ट कंडक्टर होता है कॉपर। तो यहाँ पे हम कॉपर का वायर लेते हैं, तार लेते हैं, तो यहाँ पे कॉपर आंसर हो जाएगा। अभी एक और बात बता दूँ, कॉपर ना हो, ठीक है, तो सबसे पहले आता है डायमंड, ठीक है, D I M O N D, डायमंड, फिर सिल्वर आता है। मैं आपको बता दूँ सिल्वर बहुत इंपॉर्टेंट है, सिल्वर दिए नहीं रखा, अगर कॉपर और सिल्वर भी दोनों दे रखा तो सिल्वर लगाते फिर आप तुम, ठीक है, याद रखना डायमंड सिल्वर फिर कॉपर आता है, C O double P E R copper, फिर एल्यूमिनियम आता है, ठीक है, याद रखना डायमंड सिल्वर कॉपर एल्यूमिनियम ऐसे करके सीरीज बनती है एक, ठीक है, याद कर लेना, कहीं से इंटरनेट से निकाल के देखना, नहीं तो मैं आपको करा दूंगा, don't worry, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, समझ में आ गया। डायमंड सबसे पहले लगाओगे, फिर सिल्वर लगाओगे, फिर कॉपर लगाओगे, फिर एल्यूमिनियम लगाओगे, ठीक है, ये नहीं है तुम गलत कर दो, ये बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे अब। तो भाई यहाँ देखिए ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, what coolant is use for drilling the aluminium job. तो ये कहीं भी जैसे एल्यूमिनियम का आपका ये कोई टुकड़ा है, ठीक है, ये एल्यूमिनियम का टुकड़ा है, यहाँ पे आपको क्या करना है, मशीनिंग करनी है, मान लो इसको काटना है, यहाँ से मशीनिंग करनी है, ठीक है, किसी भी मशीन मशीनिंग से मशीनिंग करोगे ना इस पर, तो यहाँ पे क्या है एल्यूमिनियम, वहाँ पे कूलेंट यूज़ होता है। कूलेंट क्या होता है भाई, इसको ठंडा करता है, ठीक है, कूलेंट। तो वहाँ पे जो कूलेंट होता है ना वो किस लिए, कौन सा यूज़ होता है, फॉर एल्यूमिनियम जॉब के लिए, एल्यूमिनियम के लिए, ठीक है। तो होता है वो कैरोसिन, ठीक है, मिट्टी का तेल। किसका होता है, मिट्टी का तेल, ठीक है, केरोसिन ऑयल बोलते हैं। तो एक और बात और है, यहाँ पे एक और पॉइंट बन जाता है, जैसे आपको कास्ट आयरन पे करना है, कास्ट आयरन, तो कास्ट आयरन पे क्या होगा, मशीनिंग करते समय वहाँ पे कूलेंट कौन सा यूज होगा, वो ड्राई एयर होगा, ठीक है, ड्राई एयर, वहाँ पे सूखी हवा होती है वो यूज़ करी जाती है। क्लियर, समझ में आया। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। तो क्वेश्चन नंबर यहाँ पे फोर्टीन देखिए, identify the type of rivet joint. तो यहाँ पे एक, एक रिवेट जॉइंट है, ठीक है, उसको आइडेंटिफाई करना है कि कौन सा रिवेट होगा, लैप जॉइंट है या सिंगल स्टेप बट जॉइंट है या डबल स्टेप बट जॉइंट है या डबल रिवेटेड लैप जॉइंट है। तो बताइए इसका आंसर कौन बता सकता है, बताइए कमेंट बॉक्स में, बताइए भाई। तो इसका आंसर हो जाएगा डबल स्टेप बट जॉइंट, ठीक है, डबल स्टेप बट जॉइंट, ठीक है। तो डबल तो स्टेप लगी है, ठीक है, डबल स्टेप बट जॉइंट, तो यही पहचानना आना चाहिए आपको। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे भाई। तो यहाँ देखिए भाई ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बन जाता है, which type of fire extinguisher is use to welding shop. तो वेल्डिंग शॉप में कौन से टाइप का फायर एक्सटिंग्विशर यूज़ होता है, ठीक है। लाल वाला सिलेंडर देखा होगा ना, वैसे आपने आपने लाल लाल सा सिलेंडर देखा होगा, ठीक है, रेड कलर का। तो फायर एक्सटिंग्विशर होता है फायर को बुझाने के लिए, मतलब आग को बुझाने के लिए यूज़ किया जाता है। बैंक में देखा होगा आपने, बैंक में लगा हुआ कोई, ठीक है, कंपनियों में देखा होगा। तो क्या होता है भाई, सी ओ टू एक्सटिंग्विशर होता है, ठीक है, सी ओ टू भरी होती है उसके अंदर, ये कार्बन डाइऑक्साइड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखिए भाई, the electrode size refer to, electrode size किस पे डिपेंड करता है बताइए। इलेक्ट्रोड का जो साइज होता है ना किस पे डिपेंड करता है बताइए। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैं आता हूँ, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है भाई, ठीक है, ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, बताइए इसका आंसर। तो इलेक्ट्रोड का साइज हो, होता है वो किस पे डिपेंड करता है, डायमीटर ऑफ कोर वायर। अब कोर वायर क्या होता है, इलेक्ट्रोड के अंदर एक वायर होता है पतला सा, देखा होगा आपने, इलेक्ट्रोड होता है वेल्डिंग करने वाला इलेक्ट्रोड, उसके ऊपर ही फ्लक्स होता है, ठीक है, ये ऊपर होता है ना, ये इसको फ्लक्स बोलते हैं। तो जो इलेक्ट्रोड साइज होता है वो कोर वायर डायमीटर होता है ना, इसका डायमीटर, ठीक है, उसके उस पर डिपेंड करता है, ठीक है, ये याद रखना, चीज़ें इंपॉर्टेंट है ये।
तो भाई यहाँ देखिए ये question very very most important है, ये भी है, ठीक है, ये भी पूछा जाता है सबसे ज़्यादा। देखो the correct colours for oxygen and acetylene hose are, तो करेक्ट कलर बताना है आपको ऑक्सीजन सिलेंडर के लिए, सॉरी हॉज पूछा है उसने, ठीक है, हॉज पूछा है, कोई दिक्कत नहीं, सिलेंडर का भी हो जाता है, बिल्कुल वही होता है। तो ऑक्सीजन और एसिटिलीन हॉज के लिए बताया, तो बताइए कौन सा होगा। तो इसका आंसर भाई क्या हो सकता है? देखो ब्लैक सिलेंडर होता है, ब्लैक सिलेंडर या हॉज होता है वो ऑक्सीजन के लिए होता है, ठीक है, ऑक्सीजन के लिए होता है। और मरून होता है ना वो एसिटिलीन के लिए होता है, ठीक है, मरून एसिटिलीन के लिए होता है। तो इंपॉर्टेंट है बहुत ज़्यादा, मैं आपसे बार बार कह रहा हूँ ये क्वेश्चन आ सकता है, बहुत ज़्यादा बार पूछा जाता है और ये आता ही भी है, ठीक है, हर बार पूछा जाता है एग्जामिनेशन में कि ब्लैक ब्लैक हॉज होगा। देखो हॉज क्या होती है भाई, यहाँ पे जैसे आपको आ, ये पकड़ने वाला होता है ना इस जगह पे, ठीक है, वेल्डिंग जहाँ पे करते हो आप, ठीक है, उसको ये हॉज बोलते हैं। बाकी यहाँ पे जो सिलेंडर की बात करी जाए तो ब्लैक सिलेंडर होगा आपका ऑक्सीजन का और मरून सिलेंडर होगा एसिटिलीन का, ये भी पूछा जाता है क्वेश्चन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे अब। देखिए आ गया इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, मैंने बोला था आपको। देखो in a acetylene cylinder the acetylene is dissolve, कोई दिक्कत नहीं। तो एसिटिलीन डिजॉल्व किस में की जाती है, तो ये याद रखना एसीटोन में करी जाती है, एसीटोन में रखी जाती है, ठीक है, एसीटोन में घोल के रखी जाती है एसिटिलीन, तो याद रखना इसको, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो ये क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 90 देखिए, which fuel gas is use for cutting deep under water. तो यहाँ पे कौन सा फ्यूल यूज, फ्यूल गैस यूज़ होता है जब अंडर वाटर कट वो करते हो ना आप, अंडर वाटर में कटिंग करते हो, ठीक है, वो कह रहा है कि use for cutting deep under water. तो भाई इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा हाइड्रोजन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो ये क्वेश्चन देखिए इंपॉर्टेंट है भाई, the grade for grinding wheel is specified by letter from A to Z which are of the following refer of the hardest grade. तो देखिए अब ग्रेड होते हैं, ठीक है, ग्रेड ग्रेड्स होते हैं ग्राइंडिंग के, ठीक है, ग्रेड मतलब कौन सा व्हील हार्ड है कौन सा सॉफ्ट है, इस तरीके से आता है, ठीक है। तो ए से जेड से दर्शाया जाता है, ए से जेड से। तो ए जो होगा ना तो वो कैसे सबसे ज़्यादा हार्ड कौन सा है इसमें से, ये पूछ रहा है। तो भाई सबसे ज़्यादा हार्ड होगा भाई बाई होगा, ठीक है, बाई होगा, याद रखना। तो इसके कुछ सीरीज़ हैं, तो मैं उसको नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा, don't worry. तो इसको मैं क्लियर कर दूंगा बाद में मैं, लेकिन याद रखना ए ए होगा ना वो सॉफ्ट होगा और जेड जेड जैसे जाता जाएगा आगे वो हार्ड होता जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे अब। तो ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में दोगे, ठीक है। ये कौन सा आंसर होगा, at the what standard temperature are the gauge kept in section. वो कह रहा है कि कौन से टेम्परेचर पर आप जो भी गेज है ना आपके, जो भी मेजरमेंट करते हो आप गेज हैं, वो किस टेम्परेचर पर आप रखोगे कहीं पे, ठीक है। बताइए 10 डिग्री सेल्सियस या 10 फ़ारेनहाइट पे या 20 डिग्री सेल्सियस या 20 फ़ारेनहाइट पे, बताइए। तो इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में दोगे, ठीक है।
कमेंट कमेंट बॉक्स में दोगे और वीडियो को लाइक कर देना भाई, ठीक है, वीडियो को लाइक कर देना। और चैनल को जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है वो भी प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। यहाँ पे पीएसयू जितने भी एग्जाम है, ठीक है, पीएसयू के, और इसकी PDF ही आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी, ठीक है। कि टेलीग्राम की ग्रुप जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी गई है, वहाँ पे आपको PDF ही मिल जाएगी इसकी, ठीक है। तो पढ़ लेना अच्छी तरीके से और बाकी शेयर कर देना सबको, कर देना। देखिए व्यू नहीं आ रहे हैं बिल्कुल भी, मैं आपको मैं बता दे रहा हूँ, लोग देख नहीं रहे हैं तो इसका मतलब मैं वीडियो बनाऊँगा नहीं, आपको मैं क्लियर बता दे रहा हूँ, ठीक है। अगर आप शेयर करोगे कम से कम, अरे व्यू तो आने चाहिए ना, लाइक आने चाहिए थोड़े बहुत, तभी तो कोई वीडियो बनाएगा, नहीं तो ऐसे थोड़ा ना बना देगा, ठीक है, समझ रहे हो ना आप। चलिए तो मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।